और केंद्र ने राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों से उन संस्थानों के खिलाफ कानूनी या प्रशासनिक कार्रवाई करने के लिए कहा है जो होटल के साथ साझेदारी में कोविड टीकाकरण के पैकेज दे रहे हैं। केंद्र का कहना है कि ये तय दिशा निर्देशों का उल्लंघन है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अवर सचिव मनोहर अगनानी ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को लिखे गए एक पत्र में कहा कि मंत्रालय के संज्ञान में आया है कि कुछ निजी अस्पताल कुछ होटलों के साथ मिलकर कोविड टीकाकरण के लिए पैकेज मुहैया करा रहे हैं। ये राष्ट्रीय कोविड टीकाकरण कार्यक्रम के लिए जारी दिशा निर्देशों के खिलाफ है। साथ ही उन्होंने कहा कि सरकारी कोविड टीकाकरण केंद्र और निजी कोविड टीकाकरण केंद्र कार्यस्थल बुजुर्गों और दिव्यांगों के लिए घर के पास कोविड टीकाकरण केंद्र के अलावा राष्ट्रीय कोविड टीकाकरण कार्यक्रम के तहत और किसी स्थान पर टीकाकरण नहीं किया जा सकता। इसलिए होटल में टीकाकरण दिशा निर्देशों के खिलाफ है और इसे तत्काल रोका जाए। रुक करेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ देश में कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर अब धीरे धीरे मंदी पड़ रही है, लेकिन मौत की संख्या में मामूली गिरावट भी देखी जा सकती है। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के अनुसार पिछले 24 घंटे में एक लाख पैंसठ हजार पांच सौ तिरपन नए कोरोना केस सामने आए हैं, जबकि 3,460 संक्रमितों की जान चली गई। वहीं दो लाख छिहत्तर हजार तीन सौ नौ लोग कोरोना से ठीक भी हो गए हैं। बता दें कि आज देश में लगातार सत्तरवें दिन कोरोना वायरस के नए मामलों से ज्यादा रिकवरी हुई है। पिछले 46 दिन में आज कोरोना वायरस के सबसे कम नए मामले सामने आए हैं। और देश में कोरोना की दूसरी लहर में कोविड 19 मामलों की संख्या तेजी से बढ़ी है और अब उसी तेजी के साथ इन मामलों में गिरावट आ रही है। केवल तीन हफ्तों में डेली केस का सात दिन का औसत 8 मई को संक्रमण के पीक की रिकॉर्ड संख्या से लगभग आधा हो गया है। आंकड़ों के अनुसार शनिवार को दैनिक मामलों का औसत 2 लाख से कम हो गया और ये आंकड़ा एक लाख पचानवे हजार एक सौ तिरासी था, जो पीक पर पहुँचने के तीन लाख इक्यानवे हजार दो सौ तिरसठ केस लगभग पचास फीसदी हैं। दूसरी लहर में औसत दैनिक मामलों में 50% की कमी देश में महामारी की पहली लहर की तुलना में आधे समय में आई है। पहली लहर में 17 सितंबर को औसत दैनिक मामले यानी तिरानवे हजार सात सौ पैंतीस केस के साथ पीक पर पहुँच गए थे। छह सप्ताह के बाद 30 अक्टूबर तक ये संख्या गिरकर आधी हो गई थी। हालाँकि डेली मौतों का आंकड़ों में संक्रमण के मामलों की तरह गिरावट नहीं आ पाई है।
बढ़ते अगली खबर की ओर, जहां कोरोना काल में सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट पर विपक्षी दलों ने जमकर सवाल उठाए। करीब बीस हजार करोड़ के सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट को गैर जरूरी बताते हुए विपक्ष ने कहा कि सरकार को कोरोना से निपटने पर ध्यान देना चाहिए, जिसको लेकर दिल्ली हाईकोर्ट सोमवार को फैसला करेगी कि वर्तमान में जारी कोविड महामारी के दौरान सेंट्रल विस्टा परियोजना के काम को जारी रखने की अनुमति दी जाए या नहीं। सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के निर्माण कार्य को रोकने की याचिका पर मुख्य न्यायाधीश डी एन पाटिल और न्यायमूर्ति ज्योति सिंह की पीठ ने सुनवाई की है। पीठ ने इस पर अपना फैसला देने के लिए इकतीस मई की तारीख तय की है। हाईकोर्ट के बाद सूची शनिवार को सामने आई। अदालत ने अनुवादक अन्या मल्होत्रा और इतिहासकार वृत्तचित्र फिल्म निर्माता सोहेल हाशमी की संयुक्त याचिका पर सत्रह मई को अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। दोनों ने ही अपनी याचिका में तर्क दिया था कि परियोजना एक आवश्यक कार्य नहीं है और इसे कुछ समय के लिए रोका जा सकता है।